Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Sonali Singh और जैसा कि आप जानते हैं आज है संडे और मैंने आपसे किया हुआ है प्रॉमिस कि हर संडे मैं एक HAIRSTYLE की वीडियो अपलोड करूंगी। लास्ट टाइम मैंने एक स्कूल HAIRSTYLE की वीडियो अपलोड करी थी और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Everyday HAIRSTYLE जिन्हें हर कोई बना सकता है। कभी-कभी हम डेली डेली एक ही HAIRSTYLE को फॉलो करके बोर हो जाते हैं। बेसिकली हम घर पे ही क्यों ना रहें, तो आप मेरे इन 5 HAIRSTYLE को डिफरेंट डेज में फॉलो कर सकते हो, चाहे आप office जा रहे हो या आप घर पे रहती हो या फिर आप college या फिर स्कूल जाती हो। So now let's begin the video. Video अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले I request कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पे आप लोगों के लिए ढेर सारी अच्छी अच्छी वीडियो है। सो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Now let's begin the video.
So first जो HAIRSTYLE हम बना रहे हैं वो मिड स्लीक के साथ बना रहे हैं और यहाँ पे आगे से आपको थोड़ा सा पोर्शन लेना है। बेसिकली हम यहाँ पे थ्री पार्ट लेके बालों की ब्रेड बनाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको टू पार्ट लेना है और एज अ फिश ब्रेड यहाँ पे क्रिएट करना है। जैसे आप फिश ब्रेड बनाते हो, जिसे आप खजूर की चोटी बोलते हो ना, उस तरीके से यहाँ पे आपको पतले हेयर में क्रिएट करना है। तो इस तरीके से आप हाफ पोर्शन तक क्रिएट कर लोगे, दोनों तरफ से पतले पतले थोड़े से बाल लेके क्रॉस साइज में बनाते जाओगे। दूसरी तरफ भी आपको ऐसे ही करना है। फर्स्ट वाले जो हेयर हैं उन्हें आप या तो लास्टिक रबड़ यूज़ कर लीजिए या फिर आप इसी तरीके से टिक टैक से सिक्योर कर दीजिए, क्योंकि अभी हम इन्हें ओपन कर देंगे। दूसरी तरफ का भी बना के अब आपको हल्का हल्का सा पुश करना है, यानी कि इसे ब्रॉड करना है, चौड़ा करना है। दूसरी तरफ भी आपको इसी तरीके से हल्का हल्का खींचना है, जिससे ये काफ़ी ब्रॉड और थिकेस्ट दिखाई देगी। अब आपको पीछे ले जाके टिक टैक या फिर बॉबी पिन यूज़ कर सकते हैं, सिक्योर कर दीजिए। सो ये रहा यहाँ पे फर्स्ट HAIRSTYLE. कहीं भी बना के जा सकते हैं, कहीं भी, यानी कि स्कूल, college या फिर अगर आप office जा रहे हैं तो office भी बना के जा सकते हैं। साथ में अगर आप किसी पार्टी या फंक्शन में, किटी पार्टी में जा रहे हैं तो इस तरीके का HAIRSTYLE बहुत ईजी तरीके से बना सकते हैं। सो I hope कि फर्स्ट HAIRSTYLE आपको अच्छा लगा होगा। लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब बढ़ते हैं हम सेकंड HAIRSTYLE की तरफ। सेकंड HAIRSTYLE में पहले हमने बीच से थोड़े से हेयर लिए, उन्हें रोटेट किया, फिर आगे से थोड़े से हेयर लिए, उन्हें रोटेट किया, फिर एक लेयर और आगे से ली और उन्हें रोटेट किया। तीनों को थोड़ा सा ले जाके जॉइंट करके देन तीनों को एक साथ रोटेट करके थोड़े से बाल हमने ईयर के नीचे से उठाते हुए वहाँ पे पिनअप कर दिया है। ये हमें वहाँ पे पिनअप करना है, बालों से कवर कर लेना, ये दिखना नहीं चाहिए। तो ये है इस HAIRSTYLE का थोड़ा सा अलग सा लुक कि आपकी पिन नहीं दिखेगी और ये आपके जो आगे के हेयर होंगे वो सिक्योर हो जाएंगे बहुत ही अच्छे डिज़ाइन तरीके से और लुक भी बहुत अच्छा क्रिएट होगा। तो ये रहा हमारा second simply hairstyle. I hope you will like this. चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट HAIRSTYLE की तरफ। तो नेक्स्ट HAIRSTYLE में हमें आगे के जो थोड़े से फ्लिप्स हैं, किसी के नहीं होते, अगर आपके लंबे भी बाल हैं तो इस तरीके से इन्हें रोटेट करके नीचे की तरफ आपको पिनअप करना है, यानी कि तिरछा ले जाते हुए नीचे की तरफ पिनअप कर दीजिए। दूसरी तरफ भी हमें ऐसे ही करना है, बालों को रोटेट करना है और पीछे ले जाके नीचे टिक टैक से सिक्योर कर देना है। अब हमें मिड से हेयर को छोड़ना है और ईयर के पास से थोड़े से हेयर को लेते हुए एंड then हमें इस तरीके से रोटेट करना है। अब इसे क्रॉस बनाते हुए एज लाइक एक्स का निशान बनाते हुए इन्हें ऊपर सिक्योर कर देना है। दूसरी तरफ भी आपको इसी तरीके से ऊपर की तरफ सिक्योर कर देना है और कोई भी आप पिन यूज़ कर सकते हो। और ये रहा हमारा थर्ड बहुत ही इजी और अलग सा HAIRSTYLE. सो आप देख रहे हैं कि बिल्कुल यूनिक लग रहा है और थोड़ा सा अच्छा भी लग रहा है। अगर सूट Kurti के साथ बना रही हैं या फिर किसी भी ड्रेस के साथ बना रही हैं तो आपको अलग से ही लुक देगा। फोर्थ HAIRSTYLE में आपको एक पहले पफ बनाना है। पफ वो वाला नहीं कि आप बहुत हैवी एक पहाड़ उठा के रख लो अपने सिर पे, ऐसे नहीं, छोटा सा पफ बनाना है। इस तरीके से पिन लगा दीजिए, यानी कि इसे सिक्योर कर दीजिए और आप कोई सी भी पिन यूज़ कर सकते हैं। अब पफ को हल्का हल्का सा खींचना है, हल्का हल्का सा लूज़ करना है, हल्का बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा, यानी कि मैशी सा पफ बनाना है। अब ईयर के पास से थोड़े से हेयर लेते हुए और अब हमें उस पफ के बीच में से इस तरीके से ले जाके as a head band create करना है। दूसरी तरफ ईयर के पास ले जाके सिक्योर कर देना है। दूसरी तरफ से भी ऐसे ही हेयर को उठाना है और उसी लाइन में रखते हुए दूसरी तरफ ले जाके हेयर को पिनअप कर देना है। सो ये रहा एक हेड बैंड का HAIRSTYLE. पफ बनाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि फिर आपके सारे जो हेयर होते हैं ना उन पे फोर्स पड़ता है, तो ये वाला हेड बैंड का HAIRSTYLE फिर टिकता नहीं है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका जो HAIRSTYLE है वो पूरा दिन चल जाएगा ईजिली। अब बढ़ते हैं हम फिफ्थ HAIRSTYLE की तरफ। ये बेसिकली मैंने उनको ध्यान में रखते हुए किया, जैसे कि मैरिड वुमेन होती है तो उन्हें सिंदूर लगाना ज़रूरी होता है, तो इस तरीके से वो Easy hairstyle बना के अपने बालों को पीछे की तरफ सिक्योर कर सकती हैं। आप थोड़े-थोड़े बालों को ले जाके इस तरीके से लाइन में लेते हुए हल्का सा फिंगर से और इस तरीके से पीछे सिक्योर कर लीजिए। वैसे तो आप कोई भी HAIRSTYLE ये बना सकता है किसी भी ड्रेस के साथ, लेकिन मैरिड वुमेन के ऊपर ज़्यादा अच्छा लगेगा।
सो ये थे हमारे फाइव बहुत बहुत इजी और थोड़े से डिफरेंट HAIRSTYLE जिन्हें आप डेली बेस पे कर सकते हो, कोई भी बना सकता है। इसीलिए मैं थोड़े से Easy hairstyle share करती हूँ जिससे आप लोगों से बन जाए। सो I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। आपको सबसे अच्छा HAIRSTYLE कौन सा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thank you so much, love you all.